Hello students, welcome once again dear students, आप सभी लोगों का स्वागत चैनल सिविल डियर स्टूडेंट। आज का जो हमारा फर्स्ट प्राइम मोटिव जो रहेगा, आज आपको कुछ बातें SSC JE के रिगार्डिंग बताने का रहेगा। और सभी लोग जानते हैं कि SSC JE जो है एक सेंट्रल गवर्नमेंट का एग्जाम आता है। सभी भारतवर्ष के सभी विद्यार्थी diploma as well as degree लोग इस फॉर्म को भर सकते हैं। अगर मैं करंट सिनेरियो की बात करूं तो अभी आपका 2023 में इसका एग्जाम और शॉर्ट होने वाला है। क्यों? जो है नवंबर के आसपास आने वाला है और आपका जनवरी तक है, नवंबर तक होगा और उसके बाद दिसंबर तक फॉर्म फिल कर दिया जाएगा और इसमें फरवरी से मार्च के आप अबाउट आप ये बोल सकते हैं कि इसका पेपर भी हो जाएगा। ठीक है, कहने का मतलब है कि आपका जो तेईस में तो 2023 में हम अनुमानित अगर तौर पे कहें तो आपका फरवरी, मार्च या अप्रैल तक भी जा सकता है, लेकिन ये सच है 2023 हम आज से बात करें, टाइम से मैं बात करूं, लगभग आपके पास 7 से 8 महीने का समय बहुत अच्छी। और डियर स्टूडेंट, मैं अगर बोलूं, बहुत लोगों को जो है इसके रिगार्डिंग SSC JE से रिगार्डिंग बहुत सारे, तो मैं इस छोटे से सेशन के माध्यम से आपको वीडियो लेक्चर के जितने भी डाउट हैं आपके, आप सभी लोगों के 99.9% डाउट क्लियर करने का 1% रह भी जाता है, 0.1% कुछ रह भी जाता है, तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करेंगे और टेलीग्राम ग्रुप का नाम है Telegram group, name of our Telegram group civil engineering engineering ये हमारा टेलीग्राम ग्रुप है, आप ठीक है। जितनी भी हमारी क्लासेस होती हैं या जितने भी हमारे चैनल के द्वारा हमारा ऑनलाइन पोर्टल है आपके लिए, ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है, सबसे बेस्ट प्लेटफॉर्म, ठीक, द्वारा जितनी भी प्रोग्राम होती हैं क्लास के पीडीएफ से रिलेटेड का पीडीएफ जो भी है आपका प्लान कर दिया जाता है। अब बात करते हैं कि डियर स्टूडेंट क्या क्या चीज़ें हैं, मैं सारी तसल्ली से आपको सारी चीज़ें SSC के रिगार्डिंग आप क्या समस्या, क्या क्या चीज़ें होती है, किस तरीके से आप तैयारी करते हैं और अगर आप अभी तक किस तरह से तैयारी कर रहे थे और फिर भी फेलियर होने को मिलता है, उसके पीछे का भी क्या कारण है, वो कॉज भी आपको बता।
स्टूडेंट SSC JE अगर मैं कहूँ तो ये आपका एक एग्जाम, मैं इसको कहूँ मिनी ऑफ आईईएस कहूँ, में कोई बुराई नहीं होगी कहने का। मैंने क्या कहा है, मैं इसको अगर मिनी आईईएस कहूँ, इंडियन इंजीनियरिंग सर्विस का अगर मिनी रूप कहूँ तो कोई बुराई नहीं है। हाँ, इसमें मेहनत बहुत ज़्यादा है, ये सच है, लेकिन बिल्कुल ऐसा नहीं है कि आपका सिलेक्शन नहीं, और शॉर्ट सिलेक्शन है। अगर आप इसमें, इसमें अगर श्योर शॉर्ट सोल्यूशन सिलेक्शन है, अगर आप श्योर शॉर्ट अगर सारे के सारे जो जो पॉइंट मैं यहाँ पर गिनाऊंगा पर जो है रोज के रोज उस पॉइंट्स पर अगर आप काम करना कर दें आज से। यस स्टूडेंट, आप जानते हैं कि सबसे पहले हमेशा से मैं अपनी क्लासेस में क्लासेस में ऑब्जेक्टिव एग्जाम की आप बात करते हैं, सबसे पहले तीन मंत्र होते हैं मेरे। यस स्टूडेंट, ये सारी चीज़ें हम जानते हैं। अगर सिलेबस की बात किया जाए, जानते हैं कि दो पार्ट में होता है। एक होता है प्यारे विद्यार्थी pre phase, paper one. First phase होता है पेपर वन रहेगा एक एक, और दूसरा फेज जो होगा इस पेपर टू, दूसरा फेज होगा जो पेपर, फर्स्ट फेज हुआ आपका पेपर वन और दूसरा फेज जो हुआ आपका पेपर है। पहला फेज हुआ आपका SSC JE का पेपर वन और बात को समझ। यस स्टूडेंट, पेपर वन जो होगा आपका प्योरली प्रीलिम है, प्री एग्जामिनेशन कहेंगे, और पेपर टू जो होगा आप भली भांति जानते हैं एग्जाम होगा। बात तो ये, और आप ये भी जानते हैं कि प्री जो है प्योरली ऑब्जेक्टिव होगा, प्योरली ऑब्जेक्टिव होगा, जिसमें चार ऑप्शन आएंगे और आपको चार में से एक चूज करना पड़ेगा, जबकि मेन एग्जाम जो है आपके प्योरली प्योरली सब होना होगा भी। जो लोग काफी सालों से पढ़ रहे हैं तो उनको सब पता है यहाँ, लेकिन जो आपके बिगिनर हैं, अगर इस वीडियो फॉर्म को प्योरली आपको बता दूं कि डिग्री प्लस डिप्लोमा तो भरेगा ही, लेकिन अगर सिंगल डिप्लोमा विद्यार्थी है वो तो भरेगा ही, वो भरेगा। प्लस अगर डिग्री विद्यार्थी है, बीटेक किया है अलग अलग स्ट्रीम में, सिविल में हो, इलेक्ट्रिकल में हो, मैकेनिकल में हो, ब्रांच के लिए बस ये होता है। दूसरी बात, दूसरी इंपॉर्टेंट बात यह है, ये स्टूडेंट जो पहला पेपर है ये दो पार्ट में डिवाइड होता है। दो पार्ट कहने का मतलब है डियर स्टूडेंट, एक होगा आपका टेक्निकल फेज, होगा आपका टेक्निकल फेज में हम बात करेंगे सिविल इंजीनियरिंग की। अगर हमारी ब्रांच ब्रांच सिविल इंजीनियरिंग की है, और जो दूसरा पार्ट है डियर स्टूडेंट आपका non technical part, non technical part, non technical part में भी, नॉन टेक्निकल पार्ट में भी तो दो पार्ट किए जाएंगे, नॉन टेक्निकल पार्ट में भी दो पार्ट किए जाएंगे, जिसमें आपका होगा एक रीजनिंग, होगा आपका और दूसरा जो होगा इसमें जीएस होगा। मतलब कि नॉन टेक में भी आपका रीजनिंग हो गया और दूसरा पार्ट हो गया आपका जीएस। और जब बात करें हम रीजनिंग पचास मार्क्स, पचास क्वेश्चन पचास मार्क्स। और जब हम बात करते हैं जीएस की तो जीएस में भी आपके पचास क्वेश्चन होंगे और पचास मार्क्स, वेरी गुड। और टेक्निकल फेज की अगर हम बात करें तो टेक्निकल फेज में आपके टोटली हंड्रेड क्वेश्चन, हंड्रेड मार्क्स आपके हंड्रेड क्वेश्चन। तो फाइनली अगर मैं बात करूं जो है, फाइनली अगर मैं बात करूं यहाँ पर तो पेपर वन जो सेट होगा तो आपका दो मार्क्स, दो टू हंड्रेड क्वेश्चन होंगे और करके दो सौ में से पचास नंबर रीजनिंग, पचास नंबर जीएस और सौ नंबर आपका प्योरली सिविल का होगा। और मैंने इतने सारे पेपर को एनालाइज किया है, इतने सारे बालकों का सिलेक्शन हुआ है, इतने सारे विद्यार्थियों को अलग अलग डिपार्टमेंट में सिलेक्शन हुआ है, उन सभी से क्वेरी लेकर, उन सभी से जानकारी लेकर, ये प्रीवियस प्रीवियस ईयर पेपर के एनालिसिस पर बेस्ड मैं बात कर रहा हूँ, कौन सा सब्जेक्ट ज़्यादा होते हैं कौन से कम, तो सब बताऊंगा अभी आगे। साथ ही साथ सिलेबस में कौन कौन से सब्जेक्ट मेंशन है वो भी बताऊंगा आपको आगे। बट यहाँ पर एक मोटे मोटे तौर पर आपको ओवरव्यू मिल चुका है कि पचास क्वेश्चन आपके रीजनिंग के रहेंगे और पचास क्वेश्चन जीएस के रहेंगे। और जीएस का मतलब डियर स्टूडेंट यहाँ पर आप सभी लोग जानते हैं, जीएस का मतलब क्या होता है आपका हिस्ट्री, एच फॉर हिस्ट्री, इसमें आपका P for polity, for economics है ना, और आपका G for geography, S for the science, general science, P for the current affairs, ये सब बातें होंगी। Polity, geography, economics, science, general science and the current affairs, और स्टैटिक जीके जो कि चेंज नहीं होती हैं, वो सारी चीज़ें इस पर होंगी। सब पार्ट जीएस। एप्टीट्यूड नहीं है इसमें, मैथ नहीं होता इसमें, केवल रीजनिंग होता है, है ना, क्वांट एप्टीट्यूड नहीं होगा। ये बात को आपको ध्यान रखना है। क्या बात हो गई आपकी रीजनिंग। अब प्योरली ये तो पचास नंबर पचास नंबर ठीक है, आपने ला गए, दिक्कत नहीं है। अब बात करते हैं डियर स्टूडेंट टेक्निकल टेक्निकल सिविल। अब मैं ये सारी बातें आपको फिर से स्लाइड पर आऊँगा, इस स्लाइड पर फिर से आऊँगा कि कितने नंबर के लिए हमें स्कोर करना होता है, कितने नंबर्स के लिए हमें जो है मेहनत करनी होती है, वो सब बातें मैं करूंगा अभी। लेकिन फिलहाल पहले मैं आपको सिलेबस डिफाइन कर दूं कि SSC क्या कहता है। ये स्टूडेंट जैसे ही तुम ये पेपर पूरा का पूरा दो सौ मार्क्स जब क्वालिफाइड कर दोगे, ये जब आप क्वालिफाइड कर दोगे, ये वाला जब क्वालिफाइड हो जाएगा, तब जाके आप इस एग्जाम में बैठते हो।
अगर इसको क्वालिफाइड नहीं किए तो आप पेपर टू में नहीं जा सकते, बात को ध्यान रखना। मतलब कि ये तुम्हारा जो पेपर वन है के मार्क्स 200 मार्क्स का क्वेश्चन एक ही दिन होगा, ऐसा नहीं कि इसका पेपर अलग होगा इसका अलग होगा, ऐसा नहीं है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। ये तुम्हारा एक ही दिन होगा, एक ही समय में पहले रीजनिंग के क्वेश्चन आएंगे, फिर आपके जीएस के और फिर आपके टेक्निकल चलता रहेगा 100 क्वेश्चन। ये तुम्हारा जैसे ही पास हो जाता है प्री का रिजल्ट आएगा, प्री के रिजल्ट के बाद जो है मेंस का पेपर के लिए आपको अगर वहाँ क्वालिफाइड हो गए तो मेंस का पेपर देना होगा, मेंस भी क्वालिफाइड हो जाता है तो उसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है, nothing is that, document verification है, उसके बाद पक्का आप जेई गए इंजीनियर के अलग अलग डिपार्टमेंट में, सेंट्रल वाटर कमीशन या सीपीडब्ल्यूडी या एमईएस मिलिट्री इंजीनियरिंग सर्विस, इन सभी तमाम डिपार्टमेंट्स बन जाते हैं। लेकिन समस्या एक है, ठीक है हमको सिलेबस समझ आ गया, पेपर वन को बहुत अच्छे से पहले पढ़ना पड़ेगा, मतलब मेहनत ऐसा कुछ दिमाग में बन रहा होगा थ्योरी सर पहले जो है पेपर वन को बहुत अच्छे से कवर अप करना होगा, सबसे ज्यादा मेहनत लगेगी प्री में, और फिर सर आपको पेपर टू तो बात की बात है सर, पेपर टू के लिए फिर हमारी मेहनत लगेगी। ऐसे तो दिमाग में थ्योरी बन रही है, बन रही कि बन रही है, सब थ्योरी भी बन रही है, उन सभी थ्योरी की मैं आपको जवाब देने वाला हूँ। अब आते हैं dear student paper two. Paper two purely subjective है, इसको लिखना पड़ेगा आपको, बहुत सारे क्वेश्चन आएंगे, क्वेश्चन कैसे आएंगे वो सब मैं बताऊंगा अभी आपको, क्वेश्चन का क्या पैटर्न। डियर स्टूडेंट हम लोग गलती क्या करते हैं, सबसे पहले सबसे इंपॉर्टेंट जो पॉइंट है वो ये है कि गलती यहीं से शुरू होती है जब आप ऐसा सोचना कर देते हैं, गलती यहाँ से शुरू हो रही है जब आप ऐसा सोचना शुरू कर देते हैं कि छोड़ो अभी मेंस के लिए, पहले प्री तो क्वालिफाइड हो जाए। सुनो जरा ध्यान से क्या बोल रहा हूँ, गलती यहाँ से पहला जो फेलियर पॉइंट है वो ये है कि पेपर वन की तैयारी अलग और पेपर टू की तैयारी अलग, ये जो है सबसे बड़ी गलती का कारण है। क्यों है सर, बता देता हूँ, मैं समझा देता हूँ तैयारी कैसे करें। सबसे पहले तैयारी, तैयारी बात, तैयारी की, तैयारी की शुरुआत कैसे करें, तैयारी की शुरुआत डियर स्टूडेंट, तैयारी की शुरुआत, तैयारी की शुरुआत जो है डियर स्टूडेंट आपको बिल्कुल ऐसा दिमाग में नहीं रखना है कि हाँ भाई कि हम जो है अब आर जो है तैयारी की शुरुआत जो है ऐसा नहीं कि भाई पहले हम जो है प्री के लिए पढ़ लेते हैं फिर मेंस के लिए पढ़ लेते हैं, हाँ हो गया, ऐसा नहीं, बिल्कुल ऐसा नहीं। हम लोग क्या करेंगे डियर स्टूडेंट कि सबसे पहले जब हमने यहाँ पर मेंशन किया है एस एस, जब हमने यहाँ पर मेंशन किया है SSC JE, का मतलब दोनों ही पेपर होंगे, हमारे दिमाग में एक पेपर नहीं होगा, यहाँ पर दोनों पेपर होगा। पेपर और ये कैसे करूँगा उस पर मैं आ रहा हूँ। और दोनों ही पेपर होंगे पेपर। हमको भाई जेई बनना, हमको पेपर वन क्लियर थोड़ी करना है केवल, हमको दोनों ही पेपर के लिए मतलब कि हमको फाइनल जेई बन, दोनों स्टेज से पार होके निकलना है। अब देखिएगा गलती कहाँ पर होती है। हम क्या करते हैं डियर स्टूडेंट, जैसे कि मैं एग्जांपल के लिए कहूँ कि हमारे पास का पेपर है सितंबर में, एग्जांपल के लिए कहूँ या एग्जांपल के लिए कहूँ आपका प्री का पेपर है मार्च में, एग्जांपल के लिए मार्च 2023 किसी भी डेट में मैं बोल का पेपर, प्री का पेपर है, इसका रिजल्ट आ जाएगा अप्रैल में, ठीक है, अप्रैल में इसका ज़्यादा ज़्यादा, हाँ अप्रैल में एक महीने का समय दीजिए, अप्रैल में इसका रिजल्ट। लेकिन आपका जो आयोग है जो आपके इसका एग्जामिनेशन कराता है, पूरा डिटेल देखता है, सब कुछ जो है इसका पूरा एग्जाम का जो सिनेरियो है सब देखता है। ये खेल यहाँ पर ये खेल लेता है कि डियर स्टूडेंट पर अप्रैल मई मैक्सिमम ये जून को करवा देगा, आपको करवा देगा। हो सकता है कि आपके मई में भी करा ले, हो सकता है जून तो मैंने ज़्यादा ही बोल दिया, हो सकता है कि अगर ये रिजल्ट अप्रैल में दे रहा है प्री का, प्री रिजल्ट, प्री रिजल्ट, ये एग्जाम्पल मैंने केवल कहा है, मेंस का प्री का मार्च में हो गया एग्जाम पेपर वन, यहाँ पर लिख दे रहा हूँ पेपर वन, यहाँ पर लिख दे रहा हूँ पेपर वन, ठीक है, ये हो गया पेपर वन। यहाँ पर लिखा है मैंने प्री का रिजल्ट अप्रैल, यहाँ पर लिख दिया प्री का रिजल्ट अप्रैल, यहाँ पर लिख दिया मैंने मेंस का जून में। समझे आप खेल को, समझे नहीं समझे? स्टूडेंट सोचो अभी तक आप जो है मार्च तक आपने जो तैयारी करी, ठीक के लिए करी, प्री के लिए करने का मतलब यह है कि आपने खूब सारा जो है रीजनिंग भी पढ़ा, खूब सारा जीएस भी पढ़ा, बढ़िया से पढ़ा, ठीक है, खूब सारा टेक्निकल भी पढ़ा, सिविल को भी खूब सारा पढ़ा, लेकिन प्री के हिसाब से पढ़ा। बात को समझो, खूब सारा पढ़ा प्री टेक्निकल को, सिविल को, लेकिन आपने किया क्या, प्री के हिसाब से पढ़ा, मतलब कि आपने ऑब्जेक्ट ऑब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव लगाए, या शेयर पेपर लगाए, वो भी ऑब्जेक्टिव लगाए, बस। यस स्टूडेंट यहाँ पर आप धोखा खा लेते हो। आप करते क्या हो, जैसे ही आप मार्च बढ़िया से आपका प्री क्वालिफाइड हो गया, कोई दिक्कत नहीं, आपके 125 130 नंबर आ गए, कोई दिक्कत नहीं है, प्री अच्छे से हो गया, आप दिन रात करें अगर आपने अच्छे से पढ़ा है पहले, ठीक है। लेकिन आपकी मैं उस बात को क्लियर यहाँ पर कर रहा हूँ कि जब आपने केवल प्री के हिसाब से पढ़ रहा होता है, यहाँ पर डियर स्टूडेंट आपको केवल दो महीने हो सके क्या पता आपको दो महीना भी ना मिले, डेढ़ महीना मिले, और जब आपको डेढ़ महीने के अंदर डियर स्टूडेंट सारे सब्जेक्ट, समझो जरा चीजों, इतने सारे सब्जेक्ट जैसे कि बिल्डिंग मटेरियल, जैसे कि environmental engineering, environmental engineering, environmental engineering, जैसे कि, जैसे कि फ्लूइड मैकेनिक्स, एफएम लिख रहा हूँ, जैसे कि आपका आरसीसी, जैसे कि स्टील, जैसे कि हाईवे, हाईवे इंजीनियरिंग, जैसे कि, जैसे कि रेलवे इंजीनियरिंग, रेलवे इंजीनियरिंग, जैसे कि soil mechanics, soil mechanics and foundation, and foundation, soil mechanics foundation, जैसे कि इरिगेशन, इरिगेशन, जैसे कि है ना आपको यहाँ पर, जैसे कि इरिगेशन, हाइड्रोलॉजी, जैसे कि सर्वेइंग, जैसे कि ग्यारहवां सर्वेइंग हो गया, जैसे कि आपका सर्वेइंग के बाद यहाँ पर जो है, जैसे कि आप बोलते हैं सर स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल, ये ठीक, EMC, environmental engineering, FM, RCC, highway, FM के अंदर यहाँ पर वन चैनल फ्लो ये भी है, आ रहा है, पूछ रहा है सिलेबस में, हाइड्रोलिक मशीन भी सिलेबस में पूछ रहा है तो पढ़ना पड़ेगा। RCC, highway, railway, soil mechanics and foundation, irrigation, hydrology, surveying, सोम, सब बातें पढ़नी पड़ेंगी ना। छोटे मोटे टॉपिक जो है मिसलेनियस, जैसे कि उसमें सीपीएम का कुछ पार्ट है, हल्का पार्ट आपका स्ट्रक्चर एनालिसिस का है, इंडिटर्मिनेट और डिटर्मिनेट स्ट्रक्चर का पार्ट आपको पढ़ना होता है, या छोटा सा पार्ट आपको प्लास्टिक एनालिसिस का पढ़ना होता है, तो मैं मिसलेनियस में पढ़ाता हूँ प्लास्टिक एनालिसिस, तो मैं अलग से टॉपिक नहीं है, ये मिसलेनियस में होगी, कुछ कुछ पार्ट है आपके, कुछ टॉपिक्स इसमें ये कवर अप कराने होते हैं। तो ये टॉपिक डियर स्टूडेंट बहुत बड़ा एक पहाड़, एक बहुत बड़ा एक पत्थर साबित हो जाता है इस दो महीने। डियर स्टूडेंट ये सच है, अगर आप सब्जेक्ट को स्पेशली मेंस के एग्जाम के हिसाब से जब पढ़ना शुरू कर देते हैं तो ये क्या यहाँ पर छः महीने भी कम पड़ जाते हैं, दो महीने में तो क्या ही करोगे। तो क्या है, शुरुआत में आप एक सब्जेक्ट पढ़ना शुरू कर देते हो, दो महीने का मान लेते हैं, वो तो कर लेते हो बढ़िया से एक सब्जेक्ट, लेकिन जैसे ही उस सब्जेक्ट में बहुत सारा समय लग जाता है, फिर दूसरा सब्जेक्ट खोलते हो उसमें भी बहुत सारा समय, दो हफ्ते ऐसे चले गए, तीन हफ्ते ऐसे चले गए, फिर कॉन्फिडेंस लो, आपका मोरल डाउन होना शुरू हो जाता है। और जो आपने अभी तक जितना पढ़ा-, पढ़ाई की थी, जितना आपका एनर्जी बन भी रहा था, वो एनर्जी भी डाउन हो जाता है। और आप रिजल्टेंट क्या देखते हैं, मेंस में आपका मेंस में जैसे ही डियर स्टूडेंट पेपर टू में नंबर गिर गया तो आपका टोटली जुड़ना है। फाइनल जो कट ऑफ, फाइनल जो मेरिट बनती है, जो आपका सिलेक्शन होता है वो बनता है डियर स्टूडेंट पेपर वन और पेपर टू के हिसाब से। कैसे बनता है? पेपर वन और पेपर टू के हिसाब से बनता है, और पेपर वन और पेपर टू के ही दोनों के मार्क्स जो है जुड़ते हैं, तब जाके आप जेई। ये डियर स्टूडेंट ये बहुत सबसे बड़ा धोखा होता है, बहुत सारे का इलाज देखिएगा। समस्या मिल गई, समस्या कहाँ पर मिली कि आप क्या कर रहे थे कि प्री के हिसाब से ही बस मोटे मोटे तौर पर चल रहे थे, प्री क्वालिफाइड कर दिया आपने। प्री भी क्वालिफाइड तभी होगा, ऐसा नहीं कि मोटे मोटे तौर पर चले तो क्वालिफाइड हो जाएगा। प्री तभी क्वालिफाइड होगा जब प्री के लिए भी आपने मेहनत करी होगी। जैसे कि आपने बहुत सारे प्रीवियस ईयर पेपर लगाए होंगे, क्लास को फॉलो करा होगा, हमारी एमसीक्यू क्लास को, प्रीवियस ईयर पेपर की जो हमारी क्लासेज होंगी उसको फॉलो करेंगे, लेकिन फिर भी आप फंस रहोगे अगर आपने एक चीज, वो क्या है, अब देखिएगा प्रॉपर तरीका क्या है तैयारी करने। यहाँ तक कि सारे मैंने आपको फेलियर्स होने के या सिलेक्शन ना होने के तो मैंने आपको पॉइंट समझाया, उसमें से सबसे पहला एक पॉइंट, सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट कि SSC JE के एग्जाम को दो पार्ट में आंक लेना। ये होता दो पार्ट में ही है, ये आप जानते हैं, मैंने आपको शुरुआत में ही बता दिया है कि पेपर होना दो पार्ट में ही है। ये देखो, ये होना दो पार्ट में ही है कि पेपर वन जब तक क्वालिफाइड ना होता है आप पेपर टू में नहीं बैठ सकते, पता है। लेकिन अपने दिमाग में पहले से ही अगर आप ऐसे अलग पढ़ूंगा, मेंस के अलग, ये सबसे बड़ा, सबसे बड़ा फेलियर। स्टूडेंट आज ही अभी इस समस्या का पहला समाधान ये है, आपको SSC JE का मतलब SSC JE total paper one plus दोनों की ही तैयारी एक साथ लेके। क्या बोला मैंने, फिर से रिपीट कर रहा हूं, सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट कि पेपर वन और पेपर टू दोनों की ही तैयारी आपको एक साथ लेके चलना है। क्लियर है? एक साथ लेके चलना है। कहने का मतलब आप ऐसा बिल्कुल नहीं बोल सकते कि यार पहले एक बार थोड़ा सा ऑब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव पढ़ लेते हैं, खत्म। ऑब्जेक्टिव आना है, मेंस के लिए देख लेंगे बीच में, क्योंकि समय देगा ही आयोग, समय देगा ही, फिर उसमें पढ़ लेंगे, ऐसा बिल्कुल नहीं। यहीं पर फेलियर होने के टाइम मिलता ही नहीं है। तो डियर स्टूडेंट, आप बिगिनर हैं, आपने अभी डिप्लोमा किया है, आपने अभी डिग्री, अब सुनिएगा, अब ये सारे फेलियर पॉइंट मैंने आपको समझा दिए, मैंने आपको सब्जेक्ट भी गिना दिए, समझा दिए सारी चीजें। अब डियर स्टूडेंट यहाँ पर मैं डियर स्टूडेंट तैयारी ये आपका कैसे करेंगे, एक प्रॉपर तरीका क्या है। अगर आप बिगिनर हैं, बिगिनर का मतलब है कि आपने अभी डिप्लोमा किया है, डिग्री किया है, तो आप एसएससी पहला चीज। या हो सकता है कि आप अभी तैयारी में थे, साल हो गए, आप तैयारी थे ही मान लीजिए। हो सकता है कि आपने कोई नोट्स पढ़े हों, नोट्स कंप्लीट नहीं पढ़े हैं, कारण ये हो सकता है, ठीक है। या हो सकता है कि आप बिगिनर हो, तो अब मैं आपको कंप्लीटली बता रहा हूँ, आप बिगिनर भी हैं तो आप ध्यान से सुनेंगे, अगर आपने पढ़ा भी है अभी तक तो फिर भी ध्यान से सुनेंगे।
डियर स्टूडेंट, तैयारी करने के स्टेप, स्टेप सुनिएगा। Step number one, step number, step number, step number, dear student, step number one क्या है? टोटल फाइनली SSC JE की मैं बात कर रहा हूँ। SSC जो तैयारी स्टार्ट करोगे आप, SSC JE के लिए जब आप स्टार्ट करोगे तैयारी डियर स्टूडेंट, अभी सबसे पहले तो मैं बता दूं, मैं आपको बिल्कुल धोखे में नहीं रहना चाहता, रखना चाहता कि SSC JE की तैयारी बिल्कुल सच है। SSC JE की तैयारी अगर कोई बिगिनर है जिसने पढ़ा है तो वो बाहर मोटे मोटे तौर पर बाद में देख लेगा, ऑब्जेक्टिव देख लेगा, वो अलग चीज़ है। पहले से पढ़ा है, बहुत सारी चीजें थ्योरी पढ़ी है, ऑब्जेक्टिव लगाया, तो बाद में उसको शॉर्ट नोट्स ही देखना, अपने ऑब्जेक्टिव ही लगाना है, उसके लिए मैं बात नहीं कर रहा हूँ। दो महीने में वो कर सकता है, एक महीने में भी कर सकता है अगर दिन रात कर ले। तो उसने दिमाग में पढ़ी भी है, थ्योरी को फील किया है, सिविल इंजीनियरिंग को सीखा है। लेकिन मैं बात कर रहा हूँ बिगिनर की, तो प्यारे विद्यार्थियों मैं आपको पहले ही बता दूं, मैं नहीं रखना चाहता आपको, बिगिनर अगर है, शुरू से स्टार्ट करना चाहता है अपनी तैयारी, आज से ही अभी से करना चाहता है मेरे शब्दों के द्वारा, ठीक है, तो आप जो है दो महीने की बात तो भूल, तैयारी नहीं होती, कम से कम यही लेवल तक की तैयारी कर रहे हैं। वन मंथ, क्या बोला मैंने, सिक्स टू सेवन मंथ का समय चाहिए प्योरली तैयारी करने के लिए, छह से सात महीने का समय चाहिए प्योरली तैयारी करने के लिए। अब देखो क्या रहेगा उस छह से सात महीने के टाइम पर, क्या रहेगा प्रोग्राम, देखिए। Step number one, step number one जो है डियर सबसे पहले जो स्टेप नंबर वन है वो है डिटेल थ्योरी। स्टूडेंट हम लोग क्या करते हैं, कई लोग बिगिनर तो चलो ठीक है, लेकिन जो आप दो एक दो साल पढ़ लेते हैं, सर हम पढ़ तो रहे थे लेकिन फिर भी सिलेक्शन नहीं हो रहा, प्री क्वालिफाइड नहीं होता, तो इसका मतलब ये है कि आप हंड्रेड परसेंट थ्योरी नहीं पढ़े थे, हंड्रेड परसेंट कंटेंट नहीं पढ़े थे, आपने किसी चैनल के माध्यम से पढ़ा, आपने कहीं से भी पढ़ा, वट एवर, किसी भी ऑर्गेनाइजेशन से पढ़ा, what ever, लेकिन आप नहीं कर पा रहे हो, प्री के क्वेश्चन नहीं लगा पा रहे हो, इसका मतलब आपने हंड्रेड परसेंट कंटेंट नहीं पढ़ा। ये सत्य है, कटुक सत्य है। जिस दिन आप प्री के क्वेश्चन को देख पा रहे हैं, समझ पा रहे हैं कि हाँ हमने पढ़ा है, ये हमारे नोट्स है, तो इसका मतलब आपने डिटेल थ्योरी, इस चीज़ को भी एनालाइज करो कि हम पढ़ रहे जो हैं, जिस चैनल से पढ़ रहे हैं, जिस ऑर्गेनाइजेशन से पढ़ रहे हैं, क्या हम कर पा रहे हैं, उससे कर पा रहे हैं इस चीज़ को। डिटेल थ्योरी का मतलब है डियर स्टूडेंट यहाँ पर हंड्रेड परसेंट, हंड्रेड परसेंट कंटेंट, मतलब टारगेट जो रहेगा, टारगेट जो रहेगा आपका हंड्रेड परसेंट कंटेंट को पढ़ने का रहेगा एज पर सिलेबस।
As per syllabus 100% content पढ़ने का रहेगा। उसमें कंटेंट की मैं बात करूं तो इन सभी सब्जेक्ट की मैं बात कर रहा हूं, पीएमसी, इन्वायरमेंटल इंजीनियरिंग, कि वेस्ट वाटर और ड्रिंकिंग वाटर दोनों, एफएम में OCF, HM, hydraulic machine, RC steel, highway, railway engineering, soil mechanics and foundation, irrigation, hydrology, surveying, SOM and CPM, structure का कुछ पार्ट, प्लास्टिक एनालिसिस। ये सब बातें आपको स्टेप वन में बिल्कुल ऐसा सोचना ही नहीं है कि मैं प्री के लिए पढ़ रहा हूं, आपको डिटेल थ्योरी पढ़ना पड़ेगा। लिखा भी है डिटेल थ्योरी। आपके दिमाग में बस एक चीज होना चाहिए कि ये सब्जेक्ट मैंने कंप्लीटली है, मतलब कि ऑब्जेक्टिव नहीं, बाद में objective, detail theory, complete theory पहले अब समझो। यहीं पर डियर स्टूडेंट दूसरा जो स्टेप होता है, स्टेप नंबर टू जो होता है, इसी के साथ, इसी के साथ जुड़ा हुआ है step number two. Step number two इसके साथ डियर स्टूडेंट होता क्या है, जैसा कि एग्जांपल के लिए मैंने एक सब्जेक्ट पढ़ा, मान लेते हैं मैंने स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल पढ़ा। स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल को जब आप पूरा पढ़ लेते हैं, क्योंकि आप जानते हैं कि पहला चैप्टर, दूसरा चैप्टर, तीसरा चैप्टर जब आप पूरा पढ़ लोगे, उसके बाद अगर आप शॉर्ट नोट्स बनाने की सोचें, बहुत बड़ी जो है इरिटेशन दिमाग में आ जाती है कि छोड़ो यार अब नहीं बना रहा मैं। इसका सबसे मुख्य जो इलाज है कि जब आप डिटेल थ्योरी लिख रहे होंगे, भाई जब आप नोट्स बनाओगे, जब आप क्लास से नोट्स बनाओगे, तो उस दौरान आपके शॉर्ट नोट्स भी तैयार हो जाने। शॉर्ट नोट्स कैसे तैयार करोगे? Short notes in the sense ये है कि जैसे आप सोम के पहले एक्सियल स्ट्रेस वाले फॉर्मूले लिख रहे हैं, एक्सियल स्ट्रेस वाले, जैसे कि आपका पहले del L is equal to P L upon A, ठीक है ना, या four P L upon pi D one D two E, या P L upon A B E, इस तरह से कुछ भी फॉर्मूला आप लिख रहे हैं। जैसे कि आपने डाल दिया शॉर्ट नोट्स में चैप्टर वन, उसके फॉर्मूला, इंपॉर्टेंट फॉर्मूला, कौन सा केस है, क्या चीज है, या कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट, कुछ महत्वपूर्ण बिंदु कोई लगता है जो कि आप बार बार भूल रहे हैं, तो शॉर्ट नोट्स में मतलब कि सोम जो है, जहां आपने पूरा इतना मोटा नोट जो बनाया था सोम का, स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल का इतना बड़ा, तो उसी पूरे स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल को कन्फाइंड करके आपके मैक्सिमम पाँच से दस पेज, छह पेज, सात पेज, मैक्सिमम आठ पेज आपका सोम। वैसे तो आपका चार पांच पेज कुछ केवल फॉर्मूले और छोटे मोटे कॉन्सेप्चुअल चीज, ऐसा नहीं कि आपने सारा कहानी फिर से वहां भी लिख दिया। तो छोटे मोटे फॉर्मूले जब आप, अब इसका काम कहां पर आएगा शॉर्ट नोट्स को मैं बता रहा हूँ। स्टेप नंबर टू में अगर मैं बात करूं, जस्ट क्या बात हुई शॉर्ट नोट्स, ये बात हो गई आपकी, बात हो गई आपकी। और डियर स्टूडेंट मैं फिर से दोहरा रहा हूं, शॉर्ट नोट्स पूरा डिटेल थ्योरी लिखने के बाद, डिटेल कंटेंट पढ़ने के बाद किसी भी सब्जेक्ट में, तब मत शॉर्ट नोट्स स्टार्ट करिएगा। शॉर्ट नोट्स साथ साथ ही स्टार्ट करिएगा, इस बात को ध्यान रखना। भले मेहनत ज्यादा लगेगी, लेकिन एक चीज आपकी बहुत अच्छे से स्टेप बाय स्टेप चल रही है, और इसका फायदा देखिएगा, अब फायदा को देखिएगा। स्टेप नंबर थर्ड में चलता हूँ डियर स्टूडेंट। स्टेप नंबर इसी से जुड़ा हुआ स्टेप नंबर वन, स्टेप टू तो जोड़े जुड़े हैं। स्टेप नंबर थर्ड की मैं बात कर रहा हूँ।
जब मैं बात करता हूँ dear student step number third की, तो स्टेप नंबर थर्ड में मैं पहुंच जाता हूँ कि जैसे ही मैं बात करूंगा स्टेप नंबर थर्ड की, तो इसका मतलब अब बारी आ गई है डियर स्टूडेंट किस प्रीवियस ईयर पेपर की आ गई है, प्रीवियस क्वेश्चन यस पेपर सबसे इंपॉर्टेंट बिंदु स्टेप नंबर थर्ड जो है ये स्टूडेंट सबसे पहला जो मुद्दा है जो कॉन्फिडेंस बिल्टअप करेगा वो स्टेप नंबर वन है। इसमें मैं एक सब्जेक्ट की बात नहीं कर रहा हूं, सारे सब्जेक्ट, हो सकता है उसमें तीन महीना भी लगे, उसमें चार महीने, उसी के साथ आपके शॉर्ट नोट्स भी चल रहे हैं, उसके साथ आपके शॉर्ट नोट्स भी चल रहे हैं। लेकिन अब उसके बाद डियर स्टूडेंट अब आपको एक महीना डेढ़ महीने का समय लगेगा आपको स्टेप नंबर थर्ड में, वो लगेगा प्रीवियस ईयर पेपर में। उसके लिए आप कोई भी बुक ले लो मार्केट से, इतनी सारे बुक हैं आपके, ऑनलाइन भी बहुत सारे बुक हैं, डाल दो SSC JE previous year paper, उसमें आपके लगभग आपको करना क्या है, लगभग इस साल, लगभग बीस न सही कम से कम फिफ्टीन, फिफ्टीन, पंद्रह साल पहले, पंद्रह साल पहले के पेपर के पर, पर सॉल्व कर, पंद्रह साल पहले के पेपर सॉल्व करेंगे, पंद्रह साल पहले के पेपर सॉल्व करेंगे। इस बात को समझे, लिखा हुआ है मैंने, पहले पंद्रह साल के पेपर को सॉल्व करेंगे, ठीक है। अब देखो क्लियर है यहाँ तक। यहाँ पर आपको कोई भी मार्केट में इतनी सारी बुकें मिलती हैं अलग अलग ऑर्गेनाइजेशन की, किसी के बाद बुक लिख सकते हो पंद्रह, वैसे तो हमारी बुक आने वाली है मेंस के लिए, तो पंद्रह साल पहले के जो है पेपर की आपको सॉल्व करना है, लेकिन ये सबसे का लेना है, के हिसाब से लेनी है। पहले प्री लगाओगे, प्री की किताब लगाओ, ये तो तुमने पढ़ लिया भाई, जब आप डिटेल पढ़ रहे होंगे तो डियर स्टूडेंट डिटेल में आपका प्री के हिसाब से प्लस मेंस के हिसाब से दोनों के हिसाब से पढ़ लिया आपने। यही जो गलती आप कर रहे थे अभी तक, मेंस के हिसाब से नहीं पढ़े, तो वो आपने पहले ही सुधार दिया स्टेप नंबर वन में। प्री प्लस मेंस दोनों को बहुत डिटेल में पढ़ लिया है, तो आपको अब जो है मजा आएगा जब आप मेंस की तैयारी करेंगे, क्योंकि आपने बहुत डिटेल में नोट्स बनाए, इवन एक एक क्वेश्चन को भी पढ़ा है, क्वेश्चन भी करना है यहाँ पर, डिटेल का मतलब थ्योरी नहीं है, यहाँ पर आपको क्वेश्चन भी करवाने पड़, करने पड़ेंगे। मान लेते हैं कि आपने डैम पढ़ लिया, डिजाइन ऑफ डैम पढ़ लिया, तो केवल थ्योरी पढ़ोगे क्या, उस पर क्वेश्चन भी करो उस पर आधारित। मान लेते हैं कि आपने जो है लेसी थ्योरी पढ़ा तो उसकी डिजाइनिंग करो। मान लेते हैं कि वर्किंग स्ट्रेस मेथड डब्ल्यूएसएम से आरसीसी का बीम डिजाइन कर लिया, तो सिंगली रिइंफोर्समेंट बीम को डिजाइन किया, उस पर एक डिजाइन कर दो, एक क्वेश्चन कर लो, तो वो सारी बातें जो है यहीं पर आपकी हो जानी चाहिए, तो आपका खुद ही कॉन्फिडेंस बिल्टअप हो जाए। पहला चीज, शॉर्ट नोट्स तो आप बनाए रहे, फॉर्मूले तो आप लिख ही रहे। तीसरा पार्ट जो है डियर स्टूडेंट, तीसरा जो आपका मोटिवेशन एनर्जी ऐसे उछाल उछाल करके जब आएगा, इस बात से आएगा।
जब आप प्रीवियस पेपर जब क्वेश्चन लगा दोगे और 100% आप गारंटी के साथ मैं कह रहा हूं, अगर आपने शत प्रतिशत जो है कंटेंट पढ़ा है तो आपका कॉन्फिडेंस खुद से 2 गुना 3 गुना बढ़ जाएगा। यहाँ पर कैसे? कि आपने डिटेल पढ़ा हुआ है और जो आपने अच्छा कंटेंट पढ़ा है, बहुत बेस्ट कंटेंट पढ़ा है, लो क्वालिटी का कंटेंट मत पढ़ना, बता रहा हूँ आपको, यहीं पर चाकू लग जाएगा, छुरा लग जाएगा पैर में। यहाँ पर ये कंटेंट जो है आपका 100% होना, बेस्ट क्वालिटी कंटेंट, ये कंटेंट आपने पढ़ लिया तो यहाँ पर जब आप प्रीवियस ईयर पेपर लगा रहे होंगे तो खुद ही बिल्टअप होता जाएगा, मोटिवेट होते जाएंगे, पेपर कर पाएंगे, पेपर कर पाएंगे, हमारा सिलेक्शन हो सकता है। लेकिन डियर स्टूडेंट यहाँ पर अगर आपने कंटेंट घटिया पढ़ा, क्वालिटी नहीं पढ़ी, क्वालिटी कंटेंट नहीं पढ़ा, अगर आपने 60% का कंटेंट पढ़ा डियर स्टूडेंट यहाँ पर आपका मोरल हो जाएगा डाउन। कितनी मेहनत कर लो, यहाँ शॉर्ट नोट कितने बना लो, लेकिन यहाँ पर मोरल डाउन हो जाएगा कि यार हमसे तो क्वेश्चन लग ही नहीं रहे प्रीवियस ईयर पेपर के, हमने तो ये चीज़ें सुनी नहीं है, तो यहाँ पर आपका मोरल डाउन हो जाएगा। इसीलिए बार बार बता रहा हूँ कि स्टेप नंबर 1 इंपॉर्टेंट आपका बुनियाद बनेगा आपकी तैयारी के लिए, ठीक है। अब आते हैं यहाँ पर स्टेप नंबर 3, प्रीवियस ईयर पेपर। कोई बुक ले लो, बुक लेना कौन सा है, क्या लेना, अगर आपको सर्च में नहीं भी मिलता तो मेरे से संपर्क करें, हमारे टेलीग्राम ग्रुप में मेरे साथ पर्सनली पूछें, यहाँ पर मेरे साथ पर्सनली जुड़ सकते हैं, यहाँ पर मेरे साथ पर्सनली टेलीग्राम ग्रुप में हमारे, ठीक है ना, मेरे साथ जुड़ सकते हैं और मुझे पूछ सकते हैं कि सर मेंस के लिए या प्री के लिए कौन सी किताब रहेगी। पहले तो मैं बात करूंगा यहाँ पर प्री की, यहाँ पर पहले बात तो मैं करूंगा प्री की, ठीक है, प्री की बात करूंगा, वेरी गुड। और प्री के हिसाब से आपको किताब भी बता लूंगा कि कौन सी किताब जो है आपको बढ़िया रहेगी, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना। किताबें कोई खराब नहीं होती हैं, पढ़ना इंपॉर्टेंट रहता है, किताबें खराब नहीं होती हैं, पढ़ना इंपॉर्टेंट, क्योंकि ये जो किताबें होंगी इसमें पेपर तो सारे होंगे ना, भले हो सकता है किसी का सॉल्यूशन इधर उधर हो जो आपके समझ ना आए, क्वेश्चन तो सारे होंगे ही प्रीवियस ईयर पेपर के जो एक्चुअल आए होंगे। इस पेपर में, इस प्रीवियस ईयर पेपर में डियर स्टूडेंट आपका रीजनिंग भी होगा, भी होगा, यस भी होगा और सिविल होगा। रोज के रोज, रोज के रोज 2-3 पेपर सॉल्व करो, रोज के रोज बार बार जो है उनको रिपीट करते रहो। और जो इन क्वेश्चन से जो आपके छोटी मोटी थ्योरी या छोटे छोटे कॉन्सेप्ट जो अलग आप सीख रहे हैं, समझो चीजों को, प्रीवियस ईयर पेपर से जब आपने रीजनिंग लगाया, जीएस लगाया, सिविल लगाया, इन तीनों सब्जेक्ट में से कुछ नई नई चीज आपने सीखी या कुछ नया कॉन्सेप्ट सीखा जो आपने यहाँ पर नहीं देखा था, हो सकता है सभी, तो उस चीज को आप अलग से मेंशन कर दो, उस चीज को अलग से मेंशन नोट नोट्स में ही, अपने नोटबुक में। तो ये आपका प्रीवियस ईयर पेपर हो गया। Next important step number 4, next part है dear student step number, next part है step number 4, step number, step number 4, और ये फाइनल स्टेप होगा। स्टेप नंबर स्टेप फाइनल नहीं है, स्टेप नंबर 4 होगा, ये फाइनल नहीं है, तो अभी आपका आगे स्टेप नंबर क्या है। यस यार, तो आप लगा ही रहे हैं किताब, कोई खुद से लगा रहे हैं। प्रीवियस स्टेप नंबर 4 है डियर स्टूडेंट, 4 एंड मोर।
More and more objective practice तरीका। अगर आप रियल में, रियल में अगर इस प्लान को फॉलो करें, आप शत परसेंट दो हज़ार तेईस में जी बहुत सारे स्टूडेंट, इतने सारे स्टूडेंट जो हैं SSC JE में सेलेक्ट हुए हैं, तो उन्हीं का इंटरव्यू भी कराऊंगा, उनसे भी आप पूछ सकते हैं उन लोगों ने ये सारे प्लान को फॉलो। बहुत सारे स्टूडेंट अभी एमईएस में बहुत सारे स्टूडेंट निकले थे अभी 2020 वाला, अभी सीडब्ल्यूसी में भी हैं और आपके सीडब्ल्यूडी में भी हैं। लोगों ने सबने यही प्लान फॉलो किया है, प्रॉपर तरीके से किया है, ईमानदारी के साथ किया है, एक भी दिन जो है लाई नहीं की, लाई नहीं की। चार स्टेप ऑब्जेक्टिव प्रैक्टिस कैसे लगानी है देखिएगा, यहाँ पर प्रीवियस ईयर पेपर भी हम भी कराएंगे, प्रीवियस ईयर पेपर के जो है क्वेश्चन हम भी कराएंगे। स्टेप नंबर फोर जो है ऑब्जेक्टिव प्रैक्टिस ये भी कराएंगे। स्टेप नंबर वन जो है डिटेल थ्योरी जो है, आप जानते हैं कि जब भी हम किसी सब्जेक्ट को स्टार्ट करते हैं तो जब तक उसको निचोड़ते नहीं है, एक एक चीज निकालते नहीं लेते हैं, तब तक तो हम उसको नहीं, ये आप जानते हैं। मैं जो भी सब्जेक्ट स्टार्ट किया है, मैं अपने यूट्यूब क्लास की थ्योरी की बात करूं, यूट्यूब क्लास की आ, बात करूं क्लास में, या बात करें अपने क्लासेस पेड क्लासेस की बात करूं, छोड़ के छोड़ा है, मतलब कि वहां से जितना भी शत प्रतिशत सभी क्वेश्चन बन सकता है, pre as well as mains, सब कुछ कंप्लीट करता है, ये आप जानते हैं, जानते हैं तो देखिएगा। तो हमारा आरंभ बैच जो स्टार्ट हुआ है यूट्यूब में फ्री ऑफ कॉस्ट, आप डिटेल पढ़ रहे होंगे हाईवे इंजीनियरिंग, ओके। चलिए और भी सब्जेक्ट चल रहे हैं उसमें, और भी चलेंगे पैरेलली। तो ये हो गया आपका स्टेप नंबर फोर, ये तैयारी का पार्ट है आपका। डियर स्टूडेंट, अब आप कह रहे होंगे जब जैसे ही ये सारा आपका जो है पूरा सिनेरियो आपने प्री प्लस मेंस के हिसाब से कर लिया, यहाँ पर प्री प्लस मेंस हो गया, ये आपका शॉर्ट नोट्स तो बनेंगे फॉर्मूले वगैरह। स्टेप थर्ड पर आपने जो है प्रीलिम्स के प्रीवियस ईयर पेपर लगा दिए, पूरी बुक लगा दी। उसके बाद स्टेप नंबर फोर में जो है ऑब्जेक्टिव प्रैक्टिस प्रीलिम की ही लगाई बढ़िया से। इतना करने के बाद आपका पेपर वन बहुत अच्छे जाएगा, 130, 135, 140 जितना नंबर लाओ बढ़िया हो जाएगा, इतनी मेहनत करो। अब देखो देखो डियर स्टूडेंट, अब आते हैं pre plus mains. Dear student यहाँ पर आते हैं प्री पेपर वन के लिए आते हैं, जिसको पेपर, यहाँ पर मैं आता हूँ पेपर। बहुत लोग क्या करते हैं, कितने लोग ऐसे हैं, कितने लोग ऐसे हैं कि क्योंकि हमको पढ़ना है भाई, जीएस भी पढ़ना है, हमको रीजनिंग भी पढ़ना है, क्या पढ़ना है रीजनिंग, और हमको सिविल भी पढ़ना है। हमें ये भी पता है कि क्योंकि आपका 100 मार्क्स आना है, 100 नंबर लाने हैं, इसमें पचास नंबर, पचास नंबर, ठीक है, हम जानते हैं। लेकिन बहुत सारे लोग जो है बिना किसी स्ट्रेटेजी के साथ जब पढ़ना स्टार्ट करते हैं, बिना प्लानिंग के साथ स्टार्ट करते हैं, तो वो क्या करते हैं, बहुत सारा समय उसमें लगा रहता है हिस्ट्री पढ़ने में, पॉलिटी पढ़ने में और इकोनॉमिक्स पढ़ने में, जनरल साइंस में लगा रहता है, रीजनिंग में भी बहुत सारा समय लगा देता है। लेकिन डियर स्टूडेंट बिल्कुल कतई ये काम नहीं करना, मैं सब साफ बोल रहा हूँ। अगर आपने शुरुआत में ही जीएस में इतना सारा समय लगा दिया, रीजनिंग में इतना समय लगा दिया, तो आप यहाँ पीछे, तुम्हारा सबसे है, यहाँ पीछे रह जाओगे, क्योंकि हमें मजबूती यहाँ लानी है भाई। स्टेप नंबर वन में सबसे ज्यादा समय लगना है भाई। यहाँ पर हमारा खेल जो है, यहाँ पर जो खेल हमारा वो सबसे बड़ा है। देखिएगा कैसे, यहाँ पर सबसे बड़ा खेल है, क्योंकि डियर स्टूडेंट जो पेपर टू है वो 300 मार्क्स का है। हमारा जो खेल है पूरा SSC JE वो है 200 प्लस 3, मतलब कि 500, 500 मार्क्स है। इसी बेस पर आप बोल सकते हैं कि सर मार्क्स बहुत बड़ा खेल है, 300 मार्क्स कहाँ से बनेगा, उसके लिए मेहनत पहले से ही शुरू करनी पड़ेगी। और वो मेहनत आप शुरू कहाँ से करेंगे, यहाँ से शुरू, यहाँ से शुरू, यहाँ से शुरू। स्टेप नंबर वन में यहाँ पर आपका बिल्टअप अपना भी हो जाएगा मेंस के लिए भी। के लिए तो आपको मैंने और तरीका बताया आगे भी। ऑब्जेक्टिव की तैयारी, प्रीवियस ईयर पेपर लगाओ, प्रीवियस ईयर पेपर से आपको एग्जाम का फील हो जाएगा कि हाँ इस तरह से हो जाएगा। और जब आप प्रीवियस ईयर पेपर लगा रहे होंगे तो उस टाइम आपकी रीजनिंग की धमाकेदार तैयारी हो जाएगी। रीजनिंग के जो जो कॉन्सेप्ट आपसे पूछे जा रहे हैं वो आप सीख जाओगे। क्लासेस भी देखनी है टॉपर्स के अड्डा पर हमारी। पीएस जो है वे सीख जाओगे कि कितनी डेप्थ तक जा रहा है। सिविल का भी आप सीख जाओगे कि कितनी डेप्थ तक जा रहा है, कितनी चीजें हो रही हैं, क्योंकि पहले से आप सिविल बहुत अच्छे से सीख चुके हैं। ये सारा स्टेप था आपका प्री के लिए, पेपर वन के लिए। तो मैंने फिर से बात कर रहा हूं कि सबसे ज्यादा मेहनत है सिविल के लिए फिर से करना है। ये जो दोनों काम है, इनका सबसे पहला काम इनको सुधारने का वही है कि पूरा पेपर जब आप प्रीवियस ईयर पेपर लगाओगे, पंद्रह पेपर कम से कम, दस से पंद्रह पेपर लगाओ, 2020 से पहले जाओ 10 तक, या 10 से पहले भी जाओ 2009 तक, 7 तक, 8 तक जाओ, अगर मिलते हैं आपको पेपर, तो प्रीवियस पेपर पूरा लगाओगे तो आपको पूरा फील सिविल का तो होगा ही, क्योंकि आपने थ्योरी तो पढ़ी ली, लेकिन जीएस का पूरा फील हो जाएगा, रीजनिंग का पूरा फील हो जाएगा। और बुक आपको ऐसा लेना है, सुनो ध्यान से, तो प्रीवियस ईयर पेपर का बुक लोगे वो ऐसी लेनी है जिसमें प्रॉपर सॉल्यूशन, ऐसा नहीं कि बस पेपर उठा दिया, पेपर से नहीं फील होगा और ना ही आप उससे मदद कर पाओगे। प्रीवियस ईयर पेपर की मार्केट में जाना, पूछना SSC JE previous year paper की बुक दे दो जिसमें कि पंद्रह पेपर कम से कम हो, या अगर आप ऑनलाइन सर्च कर रहे हैं तो ऐसे करेंगे, और उसको किताब खोल के देखो और उस पर सॉल्यूशन है क्या, एक एक क्वेश्चन का सॉल्यूशन है। मैं भले बहुत सारी किताबों का नाम आपको दे दूंगा, मेरे टेलीग्राम ज्वाइन करके आप मेरे से पूछ सकते हैं। सॉल्यूशन हर एक क्वेश्चन का होना चाहिए, इवन के भी क्वेश्चन होने चाहिए सॉल्यूशन, यस का भी होना चाहिए। ये काम कर, ये प्लानिंग थी आपका पेपर वन के लिए। ये स्टूडेंट यहाँ पर 200 मार्क्स में से आपको टारगेट बहुत इंपॉर्टेंट रखना है। 200 मार्क्स में से अगर अभी तक देखा जाए तो सिविल इंजीनियरिंग में 125, 127 के नीचे ही गई है, 27, 130। तो आपको टारगेट तो भैया 150 का करीब रखना है, आपको 150 के ऊपर का टारगेट रखेगा ना।
इसके लिए मोर देन डेढ़ सौ के लिए डियर स्टूडेंट यहाँ पर रीजनिंग में आपको सारा नंबर लाना पड़ेगा। रीजनिंग टारगेट ये कर भी देता है। कई लोगों का मैंने ऐसा देखा है जिन लोगों को सिलेक्शन हुआ है वो पचास बटे पचास भी ला देते हैं और नॉर्मली पचास बटे पचास, अड़तालीस, फोर्टी एट तक नंबर आ जाता है। हाँ भाई, ये गलत नहीं कह रहा हूँ मैं, फोर्टी फाइव टू फिफ्टी नंबर के बीच में आपका होना चाहिए या फोर्टी टू के बीच में या पचास के बीच में। यहाँ पर भाई नंबर कट जाता है क्योंकि जीएस में इतनी सारी चीज़ें हैं, बहुत सारी चीज़ें गलत हो जाती हैं क्योंकि हमको पढ़ा नहीं रहता है और उतनी मेहनत करने की जरूरत भी नहीं है। और मैं एक किताब ऐसे दूंगा आपको बाद में, नाम रामबाण इलाज, जिसमें कि करंट अफेयर, भले आपको तैयारी शुरू से ही करनी है, तो काफ़ी चीज़ें आती है, किताब में आपको बताऊँ। चलिए ये तो हो गई बातें आपकी बातें। अब आते हैं डियर स्टूडेंट, मान लेते हैं यहाँ से डेढ़ डेढ़ सौ के ऊपर ही आप टारगेट करें। चलिए जी पेपर टू की बात करते हैं, मेंस एग्जाम की बात करते हैं, पेपर टू की बात करते हैं। और मेंस स्टूडेंट स्टूडेंट जैसे ही आपका प्री पेपर क्वालिफाइड हो जाता है तो मेंस के लिए आपको जो है पेपर लिखने के लिए कॉल आती है। मेंस का पेपर जो होता है आपका 300 मार्क्स का होगा, ये भी मैंने आपको बता दिया। अब इसमें होता क्या है, इसमें सिनारियो क्या रहता है पेपर का, पहली बात इसमें क्या होंगे आपके ऐसे कुछ, पहला, दूसरा, ऐसा, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठवां, इस तरह से रहेंगे क्वेश्चन, सात भी हो सकते हैं। तो छठवां क्वेश्चन ऐसा रहेंगे, उसमें से बोला जाएगा कि आपको पांच क्वेश्चन करना अनिवार्य है, पांच में से पहला क्वेश्चन करना अनिवार्य है, एक ही तो छूट गया, एक और कुछ छोड़ना पड़ेगा। इस वन क्वेश्चन के भी अंदर आपको अलग अलग सेक्शन होंगे, ए बी, पांच पार्ट इस तरह से होंगे। तो मतलब कि क्वेश्चन बहुत सारे हो जाते हैं, बहुत सारे क्वेश्चन हो जाते हैं। हर एक सेक्शन पे, हर एक क्वेश्चन पे मैंने देखा बड़े बड़े जो डिजाइनिंग के क्वेश्चन होते हैं आपको 20 से 25 मार्क या 30 मार्क्स तक कभी होता है। तो मतलब कि वो तो ठीक है, वो अब बात की बात है कि क्वेश्चन का डिवाइड किस हिसाब से होता है, मैंने आपको बता दिया बस कि ऐसा होता है। लेकिन हमारा टारगेट जो अचीव होगा डियर स्टूडेंट होगा कैसे, हमारा मकसद पूरा कैसे होगा, कैसे कर पाएंगे। डियर स्टूडेंट सबसे बड़ा खेल पता क्या है, खेल क्या है कि इस पे दो घंटे बस मिलते हैं। डियर स्टूडेंट दो घंटे मिलते हैं, भले हाँ इसमें भी दो घंटे ही है, इसमें कोई बहुत बड़ा टाइम नहीं है, टू आवर्स का ही टाइम मिलेगा आपको। ये सीबीटी होगा, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, ये सीबीटी होगा। लेकिन ये तुम्हारा ऑफलाइन है, पूरा का पूरा ऑफलाइन होगा, ये आपको लिखना पड़ेगा, पूरी कॉपी मिलेगी, उसमें लिखना पड़ेगा आपको, लिखित होगा, ऑब्जेक्टिव होगा, ये सब्जेक्टिव होगा, ये आप जानते हैं, ये आपका सब्जेक्टिव होगा, पूरा का पूरा लिखना पड़ेगा आपको। स्टूडेंट सबसे बड़ी जो मार खा लेता ना हम लोग, जिन लोगों ने पढ़ा भी होता लेकिन तैयारी ज़्यादा नहीं होती है, यहाँ पर मार। क्योंकि डियर स्टूडेंट इतने लंबा लंबा डिजाइनिंग होता है, आरसीसी का पूरा बीम का डिजाइन देगा, कॉलम का डिजाइन दे देगा आपको, ओएसडी पर इतना बड़ा फॉर्मूले बेस्ड आपको न्यूमेरिकल दे देगा, इन्वायरमेंटल इंजीनियरिंग का जो आपका फिल्टर है रैपिड ग्रेविटी फिल्टर, उस पर डिजाइनिंग के लिए दे देगा।
सेडिमेंटेशन टैंक का डिजाइन दे देगा, आए हुए हैं क्वेश्चन। पीएमसी पर पूछ लेगा कि सीमेंट का मैन्युफैक्चरिंग बता दो, तो आपको फ्लो डायग्राम पूरा बनाना पड़ेगा, उसके बारे में समझाना पड़ेगा। या कंक्रीट का जो मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस है, या कंक्रीट का प्रोडक्शन प्रोजेक्ट प्रोसेस है, सेवन जो स्टेजेस आते हैं उनको डिफाइन करिएगा, जैसे कि उसमें बैचिंग, उसमें मिक्सिंग, प्लेसिंग, ट्रांसपोर्टेशन का कॉम्पैक्शन, फिनिशिंग, क्योरिंग, ये सब बातें आपको लिखनी पड़ेंगी। तो वहां पर डियर स्टूडेंट टाइम की शॉर्टेज सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट। भले आता होगा उस पेपर को अगर घर में दिया जाए आपको तो बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट होंगे, लगभग सत्तर परसेंट स्टूडेंट ऐसे होंगे कि आराम से लिख कर उस पेपर को सॉल्व कर सकते हैं। लेकिन खेल तो ये है ना भैया कि दो घंटे का खेल है, ऐसा ही प्री में भी होता है। दो घंटे के खेल में इतने जल्दी स्पीड में लिखना और इतने जल्दी स्पीड में कैलकुलेशन करना, ये बहुत बड़ा स्मार्ट स्टडी, मतलब इसके लिए आपको बहुत ज्यादा प्रैक्टिस न्यूमेरिकल की होनी चाहिए, बहुत ज्यादा प्रैक्टिस आपके होनी चाहिए थ्योरी की, थ्योरी लिखने की भी, और बहुत ज्यादा प्रैक्टिस होनी चाहिए आपको कॉन्सेप्चुअल जो आपने चीजें पढ़ी हुई है उसको एनालाइज करने की। मतलब कि सुधारोगे कैसे, तो आप सुधारोगे पीएस पर सॉल्व से। प्रीवियस पेपर सॉल्व के लगभग दस पेपर आप पीछे सॉल्व आपको मार्केट में मिल जाएगा, मेंस का बुक मिलता है, सब्जेक्टिव मेंस की किताब मिलेगी, SSC JE मेंस करके आप लिखना कि आपको कम से कम दस पेपर टेन इयर्स ओल्ड पर आपको किसके एसएस काम नहीं हुआ है, इससे भी काम नहीं होगा, इससे भी अच्छी रैंक नहीं आएगी। मैं बता दूं आपको, इससे भी अच्छी रैंक नहीं आएगी। सर कैसे आएगी फिर? पहला स्टेप जो है यह आपको मैंने बता दिया, क्योंकि डियर स्टूडेंट सबसे जो मजबूती का स्टेप है वो ये है, क्योंकि आपने थ्योरी पढ़ी हुई है। स्टेप नंबर वन जो है सबसे इंपॉर्टेंट स्टेप है। स्टेप नंबर वन जो है सबसे इंपॉर्टेंट स्टेप है, क्योंकि यहाँ पर आपको जो है कंप्लीटली जो है स्टेप नंबर जो वन था ये तुम्हारा कंप्लीट है। अगर आपने डिटेल में थ्योरी पढ़ा है तो आप चीजों को समझ रहे होंगे, यहीं से आपकी मजबूती शुरू हो जाएगी। लेकिन जब आप प्री क्वालिफाइड कर लिए होंगे तो डियर स्टूडेंट यहाँ पर क्या होगा, ये देखो, यहाँ पर आपको प्रीवियस ईयर पेपर लगाने पड़ेंगे। जो भी समय बचेगा उस दौरान आपको थ्योरी बिल्कुल नहीं पढ़ना है, क्योंकि आपको समय ही नहीं है। थ्योरी आपने पढ़ा है, दो महीने का बस समय है। जो लोग वहां पर थ्योरी पढ़ते हैं, प्रीवियस ईयर लगाने की कोशिश करते हैं, नहीं हो पाता है। वहां पर बस जितना भी समय होगा दो तीन महीने जो भी बचेगा आपको दो महीने, उसमें दिन रात करके बस ये करना।
प्रीवियस ईयर के पेपर जो हैं उनको लगाना है पूरे सब्जेक्ट के, क्योंकि वहां से पूरे सब्जेक्ट आपके कवर अप आ जाएंगे, लिखने की प्रैक्टिस हो जाएगी। दूसरी बात, यहाँ पर डियर स्टूडेंट ESE exam के, ESE exam के बोर्ड पेपर लगभग 5 पेपर या 10 पेपर, 10 ना सही तो 8 भी लगा दोगे तब भी चल जाएगा। 8 ईयर ओल्ड पेपर, 8 ईयर ओल्ड। लेकिन डियर स्टूडेंट आप बोल रहे होंगे सर ये तो ESE में तो बहुत टफ लेवल आता है मेंस में, तो आप इसका फायदा कैसे लगाओ, इसका फायदा कैसे उठाओगे? डियर स्टूडेंट ESE का पेपर का मेंस का, ESE जो मेंस होगा आपका मेंस एग्जाम, मेंस एग्जाम के जो पेपर होंगे वो भी उसकी बुक भी आपको मार्केट में अवेलेबल हो जाती है। उसके सॉल्यूशन वाली बुक लेना, दोनों की सॉल्यूशन वाली बुक लेना। उससे क्या, जब आप ये पेपर, पहला स्टेप ये है, यहाँ पर पहला स्टेप ये है पेपर मेंस की तैयारी के लिए। दूसरा स्टेप ये है, पहला स्टेप तो आपने पहले पढ़ ही लिया शुरू में, लेकिन जब आपका प्री क्वालिफाइड हो जाए उसकी बात की बात कर रहा हूँ। यहाँ पर आपको पहले आपको प्रीवियस ईयर पेपर सॉल्यूशन लगाना है, रिजल्ट के बात नहीं, जैसे आपने पेपर 1 दे दिया है, पेपर 1 का पेपर दे दिया होगा आपने प्री का, तो उसी दिन से एक दिन मस्ती करके उसके बाद सीधे स्टार्ट कर दो मेंस की तैयारी। रिजल्ट का वेट मत करो कि आपको पता है प्री में मेरा अच्छे नंबर आ रहे हैं, सीधा वेट मत करो, सीधे कर दो start previous year paper solution mains के पेपर का। इस पेपर से डियर स्टूडेंट जब आप मेंस के क्वेश्चन कर रहे होंगे तो उससे आपको एक फील हो जाएगा कि हाँ इस लेवल तक टच कर रहा है मेंस। जब आपको लेवल पता हो जाएगा कि हाँ इस पेपर तक मुझे जाना है, इस लेवल तक जाना है, तो आपको ESE के क्वेश्चनों में, ESE के प्रीवियस ईयर क्वेश्चनों में ढूंढना मुश्किल नहीं होगा, ढूंढना आसान हो जाएगा। जैसे कि ESE के पेपर में मान लेते हैं कि 20 क्वेश्चन है, इसमें से 10 क्वेश्चन जो है लो से मॉडरेट लेवल के हैं, तो यही आपको सॉल्व करने हैं। यहाँ पर मैं लिख देता हूँ लो और मॉडरेट लेवल के क्वेश्चन आपको सॉल्व करने हैं। और वो फील कैसा होगा कि कौन लो है एग्जाम में, सॉरी जब आप पेपर सॉल्व कर रहे होंगे तो यहाँ पर आपको फील तभी आएगा जब आप इस काम को कर रहे होंगे। पहला स्टेप ये है, जब आप इन पेपर को सॉल्व करोगे तो SSC का है ना, तो आपको फील हो जाएगा किस लेवल तक जाना है। तो ये आप ESE के पेपर में सेकंड स्टेप में जाओगे, उसमें आपको फील जब हो जाएगा कि ESE के पेपर में किस लेवल तक पढ़ना है, तो आप केवल लो और मॉडरेट लेवल के ही इतना समय नहीं होगा आपको कि बहुत ज्यादा डेप्थ के क्वेश्चन पर आप छेड़ो, उनको सॉल्यूशन करने का समय नहीं होगा आपके पास, ठीक है। ऐसा ही सेम, ऐसा ही सेम डियर स्टूडेंट जब ये सब काम कर रहे होंगे आप, प्री की जब आप तैयारी कर रहे होंगे, तो प्री की तैयारी जब आप यहाँ पर सारा काम जो आप कर रहे हैं, सारा काम जो आप कर रहे हैं तो आप प्रीवियस ईयर पेपर से कर रहे हैं, प्रीवियस ईयर पेपर से कर रहे हैं। कब कब प्रीवियस ईयर पेपर कौन सा, SSC JE का। कम से कम आपको मैंने कहा कि 15 साल पहले का, 15 ईयर, 15 ईयर पहले, बिफोर 15 ईयर, मतलब 15 साल तक का आपको पेपर सॉल्व करना है। लेकिन इससे पहले स्टेप फॉलो कर देना है, ठीक है ना, सीधे नहीं बढ़ना है। तीसरा स्टेप है प्रीवियस ईयर पेपर। अब प्यारे विद्यार्थियों, जैसे आप प्रीवियस ईयर पेपर लगा देते हो, जैसे आपको लगता है कि भैया अच्छा तैयारी हो गया, तो उसके बाद इसमें चाहे तो इसमें चाहे के करना ही पड़ेगा SE Engineering service examination civil engineering का आपको लगभग 10 साल के पेपर, 10 साल के पेपर वही ऑब्जेक्टिव वाले, 10 साल के पेपर ऑब्जेक्टिव वाले कौन से, लो टू मॉडरेट, ये सच है। भले आप डिप्लोमा हैं, डिग्री हैं, कोई मतलब नहीं है SSC JE का। मैंने कहा ना कि मिनी आईएएस है, आप डिप्लोमा स्टूडेंट हैं या डिग्री स्टूडेंट हैं, ये काम करना ही पड़ेगा। 10 साल के प्रीवियस ईयर पेपर लो से मॉडरेट लेवल के करने पड़े, हाई लेवल के मत करो। प्री के लिए भी पहले तो स्टेप आपका ये है, यहाँ से कॉन्फिडेंस बिल्टअप होगा कि हम पढ़ रहे हैं और क्या क्या पढ़ना है। जैसे कि पेपर जब लगा रहे होंगे इसकी किताब से तो पता भी लग जाएगा कि किस लेवल तक जाना है। यही काम आपको जो है इतना कर लोगे तो 150 के ऊपर ला दोगे, अच्छे नंबर ला दोगे। अब बात करते हैं यहाँ पर हमारे पास सब्जेक्टिव वाइज, तो यहाँ पर फिर से वही स्टेप, पेपर लगाओ, फिर एससी के पेपर लगाओ, लो से मॉडरेट, बहुत बढ़िया। किताब लेकिन जरूर लेना अच्छी वाली, प्रीवियस ईयर पेपर की किताब बहुत अच्छी वाली लेना, अच्छे कंटेंट वाली लेनी, कंटेंट इन द सेंस जिनका सॉल्यूशन बहुत अच्छा हो। मैं बता दूंगा आपको कौन कौन सी किताब लेना बेनिफिट। तो डियर स्टूडेंट ये सब बातें जब हो जाती हैं, यहाँ पर सब बातें ये हो जाती हैं तो आपका प्री और मेंस दोनों जो है बहुत अच्छे से हो जाता है, बढ़िया, बहुत अच्छे से आप स्कोर कर लेते हो और फाइनली आप जेई बन। बहुत सारे स्टूडेंट मेरे ऐसे हैं जिन्होंने ये सारा टारगेट जो मैंने प्लानिंग बनाई है इन्होंने फॉलो किया है और आज जेई इन लोगों ने फॉलो किया है ईमानदारी के। मैं उम्मीद करता हूँ तो जितने भी लोग आप देख रहे हैं सब लोग ये फॉलो करें जो आप SSC पढ़ रहे हैं और आप जो हैं ही आप सभी लोगों के साथ पूरी शुभकामनाएं हैं, है शुभकामनाएं, और मैं आप सभी लोगों के साथ अग्रिम शुभकामनाएं भी देता हूँ। फॉलो करें इस को फॉलो करें, इस प्लानिंग को, इस स्ट्रेटजी के साथ अपनी तैयारी शुरू करें और आप शत प्रतिशत जो 2023 में आने वाले, आने वाले बनने वाले अलग अलग डिपार्टमेंट। और मैंने सबसे पहले आपको इस सेशन के सबसे पहले शुरुआत में ही कहा था कि SSC JE को डियर स्टूडेंट हम लोग टारगेट तो करते हैं कि हमने SSC JE exam को निकालना है, लेकिन हम गलतियां बहुत ज़्यादा उसमें करते हैं। कैसे करें तैयारी, तो सबसे मेन मोटिव यही था आपको समझाने का आज। क्या SSC कोई इंपॉर्टेंट बहुत ज़्यादा टफ एग्जाम नहीं है, बहुत ज़्यादा टफ एग्जाम नहीं है, लेकिन हमारे पास जो छोटी मोटी गलतियां रहती हैं अपने खुद की, क्योंकि हम एक प्लानिंग के साथ, एक तरीके, एक, एक स्ट्रेटजी के साथ तैयारी स्टार्ट करते नहीं है। बस पहले सोचते हैं कि पहले प्री को करें फिर बाद, बाद में मेंस को कर लेंगे, ऐसा बिल्कुल नहीं है। मैं पूरा तरीके से आपको समझा रहा कि तैयारी कैसे करनी है, समझ गए बात को। तो अगर आप सीरियसली, अगर आप शत प्रतिशत इस, इस प्लानिंग के साथ फॉलो करते हैं अपनी तैयारी, आप आराम से जो है। अब बताते हैं आपको कि सर आपके दिमाग में आ रहा होगा सर क्लासेस हम कैसे डिटेल कैसे पढ़ें। जस्ट हमारा यूट्यूब चैनल है civil engineering JE and AE, हमारा यूट्यूब चैनल है civil engineering JE and AE, उन सभी पर सभी की क्लासेस होने वाली हैं आपके फ्री ऑफ कॉस्ट आरंभ बैच कर।
आरंभ बैच करके हमारे यहाँ पर हमारे चैनल पर फ्री क्लासेस होने वाली हैं। ये फ्री ऑफ कॉस्ट है यूट्यूब में, ठीक है। इसमें से अभी मैंने स्टार्ट किया हाईवे इंजीनियरिंग को पूरा डिटेल में। मैं फिर से कहा है कि आप प्री प्लस मेंस के हिसाब से किसी सब्जेक्ट को जब आप पकड़ो उसको बिल्कुल आप ऑब्जेक्टिव मत, ऑब्जेक्टिव का काम कब का है, मैंने ये देखो ऑब्जेक्टिव कब का है, स्टेप नंबर फोर में है। बहुत सारे लड़के जो हैं, बहुत सारे जो हैं विद्यार्थी क्या करते हैं, यहीं पर गलती कर लेते हैं। पहला ही जो है आपका स्टेप नंबर फोर को फॉलो करते हैं और फिर खोखले रहते हैं अंदर से। अंदर से खोखला नहीं रहना है, अंदर से नॉलेजफुल रहना और अंदर से नॉलेजफुल के लिए आपको समझाए आपको तरीके से, ईमानदारी के साथ, फुल डिटर्मिनेशन के साथ आपको आपका एक ही पेपर नहीं दूसरे पेपर के लिए भी मदद मिल रही है। क्योंकि डियर स्टूडेंट, ये जो समय होगा आपको, मैंने आपको कहा भी था, ये जो समय होगा आपका, कौन सा समय, ये देखो, ये देखो, इस समय को देखो, मैंने आपको समझा रहा था यहाँ पर, ये देखो बता देता हूँ आपको, ये समय जो होगा, मान लेते एग्जाम्पल नंबर वन, पेपर वन आपका है मार्च में, पेपर का रिजल्ट आ गया अप्रैल में, अप्रैल से जो है जून का जो समय होगा इसमें आपको केवल समय मिलेगा मेंस के लिए तैयारी के लिए। तो आप इतने सारे सब्जेक्ट बिल्कुल नहीं पढ़ सकते हो। इस दौरान केवल आपके प्रीवियस ईयर पेपर लगेंगे, प्रीवियस ईयर पेपर लगेंगे मेंस के, वन वो आपके SSC के भी लगाने हैं, आपको ईएससी के भी लगाने हैं, इंजीनियरिंग सर्विस एग्जाम के भी लगाने हैं, लो से मॉडरेट लेवल, बस आपका पूरी तैयारी कंप्लीट। यस सच कह रहा हूँ, ईमानदारी से आपको जो है इस फॉलो करना है इस प्लानिंग को। अभी आपको सच कह रहा हूँ, अभी बहुत समय है, अगर आज भी अभी से भी आपने स्टार्ट किया जस्ट सच में आप जो है गारंटेड सिलेक्शन। अभी भी आप जो है इस सारी जो भी मैंने आपको बताई, पहले समस्या बताई, फिर समस्या का समाधान बताया, अभी भी मान लेते हैं कि कुछ लोग संतुष्ट नहीं है तो मेरे साथ इसमें पर्सनली जो है पूछ सकते हैं, इसमें मेरे साथ किसी भी चीज़ में आप बात कर सकते हैं, ए एंड ए मेरा है तो इसमें मेरे साथ कंप्लीटली बात कर सकते हैं, ठीक है, क्लियर है। साथ ही साथ मेरा क्लास चलता है आपका हाईवे इंजीनियरिंग का, मेरी जो क्लास चल रही है अभी हाईवे इंजीनियरिंग की चल रही है, उसको ज्वाइन कर सकते हैं, उसको देख सकते हैं। प्लेलिस्ट में हमारा civil engineering J and A हमारे चैनल पर प्लेलिस्ट में हमारी क्लास देख सकते हैं हाईवे इंजीनियरिंग की। आपको पूरा कंप्लीटली फील होगा कि हाँ सच में जो सर कह रहे हैं यार सच में कह रहे हैं, एक एक चीज़ को दिखाया गया है, एक एक चीज़ को फिगर के साथ समझाया गया है, प्रैक्टिकली सिग्निफिकेंट के साथ समझाया गया है, ये सच भी है या ऐसे ही बोल दे रहे हैं सर। बात को देखो प्लेलिस्ट में देखो, ये सच है क्या। अभी लगभग बारह लेक्चर हो चुका है, बारहवां लेक्चर आज मैंने पढ़ा। देखो परखो सर सच में शत प्रतिशत कंटेंट दे रहे हैं क्या, ये आप पर निर्भर है। तैयारी स्टार्ट अपने हिसाब से कर रहे हो तो अभी आप करते आ रहे थे, या मेरे हिसाब से करना चाहोगे, तो अब आप पर निर्भर है कि आप तैयारी।
ठीक है, चलिए मिलते हैं आपके फिर से अलग अलग सेशनों में, मैं आपको देते रहता हूँ जिससे कि आपका फ़ायदा होता है। और साथ ही साथ जो मेरी क्लासेस चलती हैं, प्रैक्टिस सेशन या यूट्यूब के थ्योरी क्लासेस या प्रीवियस ईयर पेपर का जो पूरा फुल पैकेज जो क्लास चलता है, जैसे कि अभी जैसे हमने चलाया था, अभी कुछ ही दिन बाद लगभग फ्राइडे या सैटरडे को आपका डी डी ए जे ई के लिए पूरा पेपर जो 2018 में हुआ था पूरे पेपर को हम सॉल्व कराएंगे, जिसमें 21 क्वेश्चन थे, जिसमें कि 80 क्वेश्चन टेक्निकल के थे और 40 क्वेश्चन आपके नॉन टेक्निकल के थे, रीजनिंग, मैथमेटिक्स, जीएस और इंग्लिश, उसके क्वेश्चन भी पूरा कराएंगे। वो अलग अलग जो हमारी फैकल्टी है वो आपको पूरा पेपर कराएंगे, सिविल हम लोग कराएंगे और टेक्निकल पार्ट वो लोग। तो आज के सेशन को डियर स्टूडेंट आप लोग होप सो शत प्रतिशत आप संतुष्ट हैं, नहीं भी इन द सेंस अगर आपको डाउट फिर भी है कुछ चीज़ आपको तैयारी से रिलेटेड, SSC JE की तैयारी से रिलेटेड रिगार्डिंग कुछ आपको पूछना भी है तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करें, civil engineering JE and AE। ठीक है, आपको क्लासेस में। Thank you very much.